नाजे भाई, कल आपने बताया था सुभव उड़ता ही पाने भीना चाहिए लेकिन जेन दरम मैं ये बताता है कम से कम 48 मिनिट का नियम है ना सूरियोद होने के 48 मिनिट के बाद वो बिलकुल नियम सही है, पका है वो नियम क्या है, वो हमें समझने की बात है वो नियम ऐसा है जो पानी है ना पानी बहुत सारी जीवराशियों का संग्र है अब ये थोड़ी सुक्ष्म की बात है मैं जाना नहीं चाहता था लेकिन सवाल पूछ लिया इसलिए कह रहा है पानी जो है सुक्ष्म जीवराशियों का संग्र है आप चाहें तो पानी में लें हैं करोणों करोणों सुक्षम जीव आपको दिखाई देंगे इधर उदर भागते घूमते अगर देख लें तो दिली नहीं करें पानी पीने के लिए यह तो सुबह सुबह क्या होता है कि आपका जो मुह हैं यह जो लार है न यह मैंने आप से कहा कि सुबह के समय सबसे ज्या होगी इसलिए जेन दर्शन के कहता है अनावश्यक हिंसा से बचो हिंसा से बच सके हैं यह आदर्श है लेकिन अनावश्यक हिंसा से जरूर बचो अनावश्यक जरूरी नहीं है तो उसको हिंसा मत करो तो अनावश्यक हिंसा से बचने के लिए जेन शास्त्रों ने जेन आच चारियता है ये कम हो जाती है बहुत कम हो जाती है बहुत तेजी से कम होती है और इसकी चारियता कम हुई एलकेलिनेटी जिसको आप कहेंगे अंग्रेजी में तो जीवराशी के मरने की संभावना उतनी कम हो जाती है तो फालतु हिंसा से बचने के लिए जैन दर्शन ने ये क कि नवकार्शियों एक शब्द इस्तेमाल करते हैं तो यह उसके साथ उन्होंने जोड़ा और तालीस मिनट का कैलकुलेशन बागभट जी का भी है वो यह कहते हैं कि सुबह उठते ही अगर आप इंतजार करते हैं तो मुझ की जो लार है इसकी छारियता कम होना शुरू होती ह तो उठते ही पानी पीने में अगर आप जेन दर्शन पालन करते हैं तो 48 मिनट ध्यान रखो और अगर आप जेन दर्शन पालन नहीं कर रहे हैं तो आपके लिए शायद हिंजा हिंजा का उतना महतु नहीं है लेकिन करें तो आपके लिए भी अच्छा है तो आप बोलेंग तो फिर उसके बाद आपकी दिन चर्या शुरू करो। ये बीच का रास्ता मैंने बताया।